Welcome friend. पिछले वीक में हमने एक वीडियो बनाया था Circle of Competence पे, और उसको लोगों ने बहुत सराहा, और बाद में ये बात आई कि हम इसको कैसे डेवलप करें। तो Circle of Competence जो कॉन्सेप्ट है वो Warren Buffet के वजह से ज़्यादा प्रचलित हुआ है, और इसका जो शॉर्ट फॉर्म है कि जिसमें आप अच्छे हो उसमें और अच्छे बनो। इसको ये भी कहते हैं कि Circle of Competence एक Mental Model है जो आपको इन्वॉल्व करता है आपके उस नॉलेज को डेवलप करने के लिए जहां पे आपकी अंडरस्टैंडिंग है, experience है और एक्सपर्टीज है। ये, ये भी तरह से डिफाइन कर सकते हैं कि दुनिया में कौन से वर्ड, कौन से एरिया में आपके पास यूजफुल नॉलेज है जिसको आप डेवलप करके एक edge डेवलप कर सकते हो। तो जैसा कि मैंने बताया, ये concept was develop by Warren Buffett और एक बहुत बड़े कॉर्पोरेट के मालिक हैं Charlie Munger, जिसकी कंपनी में Warren Buffett ने भी इन्वेस्ट किया है। ये concept industry, sector, market, any business activity, games, जहां पे भी आप excel कर सकते हो, जहां पे भी आप excel करना चाहते हो और competitive advantage लेना चाहते हो, वहां पे ये आप डेवलप कर सकते हो। विवेकानंद जी ने भी कहा है कि एक आइडिया लो और जिंदगी उस पर बिता दो, आप उसमें एक्सपर्ट हो जाएंगे। मैं इंश्योरेंस सेल्समैन की ट्रेनिंग करता हूं और उनको बोलता हूं कि पहले सौ आपने जो प्रेजेंटेशन किए वो आपका ट्रेनिंग था और उसके बाद ही आपकी एक्सपर्टीज आती है। तो ये जरूरी नहीं कि आप अगर एक चीज में अच्छे हो तो दूसरे में भी हो सकते हो। जैसे कि अगर आप चेस में अच्छे हो तो इसका जरूरी ये नहीं कि कुकिंग में भी अच्छे हो सकते हो। तो हम किसमें अच्छे हैं, हमको उसी को अच्छी तरह से डेवलप करना चाहिए और बाकी हमको कोलैबोरेट करके दूसरों के साथ आगे बढ़ना चाहिए। तो Charlie Munger ने क्या कहा था वो हम देखते हैं। मैं उस बात को सोचना चाहूंगा जहां पे मेरे पास दूसरों की अपेक्षा ज्यादा advantage है। मैं वो गेम नहीं खेलना चाहूंगा जहां पे दूसरे लोग मेरे से एक्सपर्ट है।
मैं वैसी गेम भी नहीं खेलता हूँ जहाँ पे दूसरे लोग होशियार है और मैं स्टूपिड हूँ। मैं ऐसी गेम के बारे में देखना चाहता हूँ जहाँ पे मैं wise हूँ और दूसरे उतने wise नहीं है, एंड मेरे हिसाब से ये मेरे लिए अच्छा काम करते हैं और भगवान stupid कॉम्पिटिटर को हेल्प करे, है ना। बफे ने भी, Warren Buffet ने भी इसी बात को अलग तरीके से कहा है, I don't want to play in a game where the other guy has an advantage. तो उसको किसी ने पूछा कि आप बॉबी फिशर से कैसे बीट करोगे, तो उनका आंसर वाज था I can play him in any game except the chess. तो जहां पे दूसरा आदमी एक्सपर्ट है, हमको वो नहीं गेम खेल के हम जिसमें एक्सपर्ट है उसमें खेलना चाहिए। तो अगर आप अपनी जिंदगी में अपने सक्सेस के ऑड्स को बढ़ाना चाहते हैं और बिजनेस को बढ़ाना चाहते हैं तो अपने सर्कल के कॉम्पिटेंस को देखिए और उसके अंदर काम करिए, और जो सर्कल के बाहर है उसको बाद में देखिए और अपने सर्कल को धीरे धीरे बड़ा करिए। और आज का हमारा वीडियो ये सर्कल को कैसे एक्सपांड करना उसके बारे में है। तो the biggest room in the world is room for improvement. तो हमेशा Room for improvement होता ही है। If you believe you have no room to grow then you will not grow. तो हमको ऐसा लगता है कि अभी मैंने सब कुछ कर लिया, अब इसके आगे क्या करना है, तो आप ग्रो नहीं कर सकते हैं। लेकिन अगर आप एरिया ऑफ इम्प्रूवमेंट देख सकते हैं तो आपको बहुत सारी एरिया में मिलेगा और आप इस एरिया में ग्रो करना बहुत सिंपल हो जाता है। तो जो पहला स्टेप है एक्सपांड करने में, तो हमको ये मालूम पड़ना चाहिए कि मेरे को अभी तक सब कुछ नहीं आता है, I have not arrived, अभी मेरे जिंदगी में बहुत कुछ होना बाकी है। और इसका जो पहला रूल है कि हर सिचुएशन, हर घटना को एक अपॉर्चुनिटी समझो। क्राइसिस तो <coughs> बहुत आती है, लेकिन हर क्राइसिस में एक अपॉर्चुनिटी होती है। Every adversity brings with an it within an equivalent and advantage. तो हर परिस्थिति जो क्राइसिस होती है उसमें हमारे लिए एक अपॉर्चुनिटी होती है। और हमको हर कॉन्फ्लिक्ट, हर सेटबैक, हर डिले, हर फ्रस्ट्रेशन इस लाइफ में देखेंगे तो हमारी पूरी दुनिया, पूरी लाइफ एक लर्निंग अपॉर्चुनिटी हो जाएगी। दूसरा है join a mastermind group. Mastermind group के बारे में काफी बात की गई है, गूगल इसमें काफी भरा पड़ा हुआ है। अच्छे लोगों के साथ मिलिए, उनसे दोस्ती करिए, उनके साथ विचारों का आदान प्रदान करिए और अपने ग्रुप को बढ़ाविए। और सबसे बढ़िया है कि आप अच्छे लोगों के साथ, सक्सेसफुल लोगों के साथ, आपसे जो अच्छे हैं, कॉम्पिटेंट हैं, उनके साथ रहें, उनके साथ टाइम बिताएंगे तो आप उनके जैसे हो जाते हैं। तो जैसे कहा गया है कि संगत का असर पड़ता है, तो किसी ने ये भी कहा है कि आप कैसे हैं, जो आप पांच लोगों को रोज मिलते हो वैसे आप हो जाते हो। तो हमको ये ध्यान रखना है कि हम किसके साथ रहते हैं और ये हमको चैलेंज कर सकते हैं अपने आप को ग्रो करने के लिए। तीसरा सबसे बढ़िया फायदा, फायदा फॉर्मूला है कि हमें एक Mentor ढूंढ लेना चाहिए। तो Mentor, हर लीडर ने Mentor का यूज किया है और उसके लिए आगे बढ़ा है। और अगर आपको भी Mentor चाहिए तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। मेंटरिंग करने के लिए सब तैयार रहते हैं और जीवन के हर क्षेत्र के लिए आप Mentor ले सकते हो और Mentor से बात करके आप आगे बढ़ सकते हो। उनको आपको सवाल ही पूछना है। कोई प्रोफेशनल Mentor भी मिलता है जो आपको बराबर स्टेप बाय स्टेप गाइड करेगा, बट बाकी किसी भी सफल व्यक्ति को आप मेंटरिंग के लिए बोलोगे तो वो कभी आपको ना नहीं करेंगे। तो मैंने और एक कॉन्सेप्ट डेवलप किया है कि आप जीवित Mentor तो रख ही सकते हो, लेकिन जो आदमी नहीं है, गांधी जी है या कोई और बहुत बड़े आदमी थे, वो आज नहीं है, लेकिन हम उनको भी हमारे दिमाग में विचार करके उनसे भी मेंटरिंग करवा सकते हैं। हमको अपना समय बहुत वाइडली वाइजली यूज करना चाहिए, सोच समझ के सूझबूझ के करना चाहिए, क्योंकि हमारा टाइम ज्यादा करके माइंडलेस चीज करने को जाता है। जैसे कि हम टीवी देखते रहते हैं, वीडियो देखते रहते हैं, फेसबुक में रील देखते रहते हैं, ट्रैफिक में बैठे बैठे बोर होते हैं और कभी किसको मीटिंग के लिए जाते हैं तो उधर वेटिंग करते हैं। तो ये सब टाइम को हमको यूटिलाइज करना चाहिए। हमको पॉडकास्ट हमारे साथ रखना चाहिए, हमको किताबें और बुक हमारे आसपास रखना चाहिए और mindless garbage watch on TV को बंद करना चाहिए। हमको टेक्नोलॉजी का पूरा फायदा लेना चाहिए और इसमें बहुत सी चीज आती है, कैसे पढ़ाई करना, कैसे सुनना, बहुत सारी स्किल, ये सब टेक्नोलॉजी है। इसके सिवाय भी टेक्नोलॉजी कंटिन्यूअसली आगे बढ़ रही है और इसका हमको एडवांटेज हर समय लर्निंग के लिए लेना चाहिए। एक है गूगल अलर्ट, जिस सब्जेक्ट में भी आपको एक्सपर्टीज हासिल करनी है उसका आप एक गूगल अलर्ट लगा दे। गूगल की ये सर्विस है और फ्री है। और how to find, how to set Google alert आप गूगल करेंगे तो आपको मिल जाएगा। और आपको जो भी सब्जेक्ट के बारे में डीपली जानना है और दुनिया में उसके बारे में क्या-क्या बात, कहाँ कहाँ क्या-क्या हो रहा है, ये जानना है तो आप गूगल अलर्ट सेट करिए और आपको दिन में एक बार बहुत सारे मैसेजेस वगैरह एक ईमेल में आ जाएंगे। मैं गूगल अलर्ट को काफ़ी एक्सटेंसिवली यूज़ करता हूँ और लोगों को भी इसको यूज़ करने की सलाह देता हूँ। हमको अपना सोशल मीडिया यूज़ करना चाहिए। सोशल मीडिया और गूगल का एल्गोरिदम है कि जो चीज़ आप देखते हो वो चीज़ आपको वो और और दिखाते, ज़्यादा से ज़्यादा दिखाते हैं। तो हमको आलतू फालतू चीज़ें नहीं देख के जिस चीज़ में हमको एक्सपर्टीज करनी है उसके बारे में हम देखेंगे तो हमको वो और दिखाएगा। जैसे मेरा काम कोचिंग का और ट्रेनिंग का है तो मैंने एंथोनी रॉबिन्स, रॉबिन शर्मा, सदगुरु ऐसे लोग के साथ मैं फॉलो करता हूँ तो मुझे ऐसे मैटर, ऐसे कंटेंट बहुत दिखाई पड़ते हैं। सबसे बढ़िया है पढ़ना, जितना पढ़ेंगे उतना ग्रो होएगा। तो टेक्नोलॉजी यूज करके भी पढ़ सकते हैं और किताबें भी पढ़ सकते हैं। वैसे तो फिजिकल बुक का कोई तोड़ नहीं है। और मार्क ट्वेन ने कहा है कि जो आदमी पढ़ सकता है और अगर वो नहीं पढ़ सकता है, नहीं पढ़ता, जो आदमी पढ़ सकता है अगर वो नहीं पढ़ता है तो उसमें और नहीं पढ़ सकने वाले में कोई फर्क नहीं होना चाहिए। हमको अच्छे किताबें पढ़ने का एक कंज्यूमर होना चाहिए और हमको ऐसी किताबें पढ़नी चाहिए जो हमको चैलेंज करे। आप कोई भी बुक स्टॉल में चले जाओ, आपको काफ़ी किताबें मिलेगी और आजकल तो काफ़ी सस्ती भी मिलती है। तो जो आपकी कोर कॉम्पिटेंस है, जिसमें आप मास्टर हैं, उसको आप ये छः सात तरीके यूज करके डेवलप कर सकते हैं और ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा काम आपको एक्सपर्टीज करके हमारे जो Circle of Competence है उसमें करना चाहिए और बाकी का काम कोलैबोरेशन से करना चाहिए और दूसरों को डेलीगेट कर देना चाहिए। Thank you so much.